Viewers, welcome to my channel electronics Gyan. जैसा कि आप जानते हैं कि अपन मॉड्यूल सेवन में ओपीएम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि OPERATIONAL AMPLIFIER क्या होता है। इससे पहले वाले लेक्चर्स में हमने ओपीएम की कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ी थी, उसका ब्लॉक डायग्राम और उसका सिंबल देखा था। आज हम ओपीएम की एप्लीकेशन डिस्कस करेंगे, वो भी OPAMP as an inverting amplifier कैसे वर्क करता है इसके बारे में देखेंगे। तो ये OPAMP as an inverting amplifier का डायग्राम है। इसके अंदर हम देख रहे हैं ये हमारा ओपीएम का सिंबल है। जैसे मैंने आपको बताया था कि ओपीएम में दो इनपुट टर्मिनल्स होते हैं, टू एंड थ्री। टू को बोलते हैं हम इन्वर्टिंग टर्मिनल और थर्ड को हम बोलते हैं नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल, और सिक्स पिन आउटपुट होती है। ये जो हम जो भी डिस्कस करेंगे सर्किट, वो सेवन फोर वन एट पिन जो आईसी है उसके लिए डिस्कस करेंगे। तो सेवन फोर वन आईसी में टू और थ्री अपने क्या होते हैं, दो इनपुट होते हैं। सेकेंड नंबर जो पिन है इसको हम बोलते हैं इन्वर्टिंग इनपुट, और जो थर्ड नंबर पिन है इसको हम बोलते हैं नॉन इन्वर्टिंग इनपुट। और सिक्स पिन जो है वो इसका आउटपुट होती है, मतलब सिक्स पिन पे हम आउटपुट लेते हैं और फोर्थ और सेवेंथ पे सप्लाई देते हैं। फोर्थ पे माइनस वोल्टेज देते हैं, नेगेटिव वोल्टेज दिया जाता है, और सेवेंथ पिन पे प्लस वोल्टेज दिया जाता है। तो ये तो अभी हमने देखा कि ओपीएम के जो ओपीएम का जो सिंबल है उसमें कौन से टर्मिनल पे क्या दिया जाता है। अब जैसा कि हमारी एप्लीकेशन का नाम ही है कि OPAMP as an inverting amplifier, कि ओपीएम inverting amplifier की तरह कैसे वर्क करता है, तो हमको जो सिग्नल देना पड़ेगा वो किस पिन पे देना पड़ेगा, इन्वर्टिंग इनपुट पे। तो सेकेंड नंबर पिन जो हमारी इन्वर्टिंग इनपुट है इस पे आर वन के थ्रू एक इनपुट वोल्टेज वी इन लगाया जाता है और हमें ये देखना है कि आउटपुट इन्वर्टेड मिलता है। पहले मैं आपको ये क्लियर करना चाहूँगी कि इन्वर्टिंग इनपुट और नॉन इन्वर्टिंग इनपुट से यहाँ पे क्या मीनिंग है कि अगर आप इन्वर्टिंग इनपुट पे सिग्नल दोगे तो जो आउटपुट मिलेगा वो इन्वर्ट होके मिलेगा, मीन्स 180 डिग्री का फेज शिफ्ट उस पर आएगा। अगर हमारा यहाँ पे एसी सिग्नल का पॉजिटिव हाफ साइकिल आता है तो आउटपुट में वो नेगेटिव हाफ हो जाएगा, नेगेटिव हाफ साइकिल मिलेगा। और जब यहाँ नेगेटिव हाफ साइकिल आता है तो आउटपुट में पॉजिटिव हाफ साइकिल मिलेगा, यानी इन्वर्ट होके आउटपुट में मिलता है। इसके बजाय अगर आप नॉन इन्वर्टिंग पे इनपुट देते हो तो क्या होगा कि जिस फेज़ में इनपुट दिया है, मीन्स पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगा तो आउटपुट में पॉजिटिव ही मिलेगा, और नेगेटिव हाफ साइकिल आएगा इनपुट पे तो आउटपुट में भी नेगेटिव हाफ मिलेगा। लेकिन जो हमारी फर्स्ट एप्लीकेशन है वो हम inverting amplifier की तरह डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो इनपुट है वो आर वन के थ्रू इन्वर्टिंग इनपुट पर दिया जाता है। ये जो एसी साइन वेव है जिसको हमें एम्पलीफाई करना है वो इन्वर्टिंग इनपुट पे देते हैं, और नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल को हमने क्या कर दिया, ग्राउंड कर दिया। अब आउटपुट के कुछ पार्ट को इनपुट में फीडबैक करने के लिए एक रेजिस्टेंस काम में लिया हमने आर एफ। आर एफ है फीडबैक रजिस्टर, जो कि आउटपुट के पार्ट को इनपुट पे फीड कर रहा है। और इस सर्किट के अंदर हमने नेगेटिव फीडबैक काम में लिया है, नेगेटिव फीडबैक हम इसके अंदर यूज़ ले रहे हैं।
और यहाँ पे हमने सप्लाई इसको लगा दी। अब हम जानते हैं कि जो हमारा आइडियल ओपेम है, आइडियल ओपेम की अपन ने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ी है कि इसका जो गेन होना चाहिए, डिफरेंशियल मोड गेन जो होना चाहिए वो इन्फिनिटी होना चाहिए। डिफरेंशियल मोड गेन को हम ए से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं या डी सबस्क्रिप्ट लगा के भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि जो ए डी होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, इन्फिनिटी। और हमने कैरेक्टरिस्टिक्स में ये भी देखा था कि कॉमन मोड गेन इसका ज़ीरो होना चाहिए। तो हम मेनली इसके डिफरेंशियल मोड की ही गेन की ही बात करेंगे क्योंकि ये डिफरेंशियल मोड में ही यूज़ आता है। तो A D should be infinity. अब अपन जानते हैं कि गेन क्या होता है। Gain is output voltage upon input difference voltage. Op amp क्या करता है, इनपुट के डिफरेंस वोल्टेज को एम्पलीफाई करके आउटपुट में देता है। तो अगर इसका डिफरेंशियल मोड गेन को ए से रिप्रेजेंट करें तो A is equals to V naught upon V I D. V I D है इनपुट डिफरेंशियल वोल्टेज और वी नॉट है आउटपुट वोल्टेज। अब अगर हमें वी आई डी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो V I D is equal to V naught upon A. और आइडियल ओपेम के लिए हम जानते हैं कि ए की वैल्यू क्या है, इन्फिनिटी है। तो अगर यहाँ पे इन्फिनिटी रखेंगे तो क्या हो जाएगा, V I D is equals to one upon infinity, यानी वी आई डी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ज़ीरो होनी चाहिए। यानी V I D approximately equals to zero. Exactly इसलिए नहीं बोला हमने क्योंकि आइडियल ओपेम के लिए ए इन्फिनिटी है, जबकि प्रैक्टिकली ओपेम के लिए गेन बहुत हाई होता है। तो जो इनपुट डिफरेंस वोल्टेज है वो लगभग किसके बराबर होते हैं, ज़ीरो के बराबर होते हैं। अब वी आई डी कैसे निकालेंगे, इनपुट डिफरेंस वोल्टेज कैसे निकालेंगे, अब इन दोनों का डिफरेंस, इस पॉइंट पे अगर हम कह रहे हैं वी वन वोल्टेज है, इस पॉइंट पे वी टू है, तो वी आई डी की वैल्यू हो गई V one minus V two. क्यों V one minus V two क्यों? क्योंकि नॉन इन्वर्टिंग के वोल्टेज में से इन्वर्टिंग के वोल्टेज को हम माइनस करते हैं। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि V one minus V two is approximately equals to zero. अब इससे हमें क्या पता चलता है कि यहाँ पे जो वी वन वोल्टेज है वो अप्रॉक्सीमेटली है वी टू के। इससे हम यही कंक्लूजन निकालते हैं कि ये उधर चला गया तो प्लस में हो गया, तो हमने कह सकते हैं कि V one is approximately equals to V two. अब यहाँ आप देखोगे कि जो वी वन वोल्टेज है ये ग्राउंड, इस टर्मिनल को हमने ग्राउंड कर दिया, तो वी वन की वैल्यू क्या है, लगभग ज़ीरो होगी, ग्राउंड कर दिया इसको। और हम कह रहे हैं कि V one is approximately equals to V two, तो वी टू पे भी अप्रॉक्सीमेटली वी वन के इक्वल वोल्टेज होंगे। मीन्स हम कह सकते हैं V two is virtually ground. Actual में हमने वी टू को ग्राउंड नहीं किया है, बट यहाँ इससे ड्राइव कर दिया हमने कि V one is approximately equals to V two, और वी वन कितने पोटेंशियल पे है, ग्राउंड पोटेंशियल पे है, तो हम ये कह सकते हैं कि जो ये वी टू वोल्टेज है या वी टू पॉइंट है, ये भी वर्चुअली क्या होगा, ग्राउंड होगा।
इस सर्किट में अभी अपन ने ये देख लिया था कि जो V1 पोटेंशियल है वो V2 के बराबर है। अब अगर हमने ये इनपुट सोर्स लगाया, इसके कारण यहाँ पे इनपुट करंट फ्लो हुई, तो अगर इस नोड पे देखें तो ये इनपुट करंट दो पार्ट्स में डिवाइड होगी, कुछ अंदर जाएगी इधर बेस करंट और उसका कुछ पार्ट फीडबैक रजिस्टर में जाएगा। ये फीडबैक रजिस्टर है आरएफ। लेकिन हम ये जानते हैं कि यहाँ का जो डिफरेंस वोल्टेज है V I D, that is approximately equals to zero. V I D की वैल्यू हमने देखा ज़ीरो है, तो यहाँ पे फ्लो होने वाली करंट भी क्या होगी, ज़ीरो होगी। यानी इसके अंदर जो करंट फ्लो हो रही है आई बी, उसकी वैल्यू क्या होगी, लगभग ज़ीरो होगी। तो अगर अपन इस we to node पर के सी एल लगाएं, K C L at V two node, तो अपन यहाँ देख सकते हैं कि जो ये आई इन करंट है, जो इस सोर्स के कारण ये करंट फ्लो होना स्टार्ट हुआ, ये दो पार्ट में डिवाइड हो रही है, I B and I F. तो हम लिख सकते हैं input current is equals to feedback current plus base current, जो दोनों इनपुट टर्मिनल्स के बीच में फ्लो हो रही है। लेकिन हम जानते हैं कि ये करंट आई बी क्या होगी, ज़ीरो होगी, क्योंकि वी आई डी की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो है। तो यहाँ का पोटेंशियल डिफरेंस ज़ीरो है, तो इसमें फ्लो होने वाली करंट भी ज़ीरो है। तो I B is equals to zero. तो हम यहाँ देख सकते हैं कि I in is equals to I F, यानी जितनी भी इनपुट करंट है वो सारी की सारी फीडबैक रजिस्टर में फ्लो होगी। अब करंट की वैल्यू, करंट होता है I is equal to V upon R, Ohm's law से अपन देखेंगे तो इस आई इन की वैल्यू निकालें तो इस रजिस्ट ये वी इन के कारण आई इन करंट फ्लो हुई, इस बिंदु पे वोल्टेज है वी इन और इस बिंदु पे वोल्टेज हम कह रहे हैं वी टू, ये एक ही पॉइंट है तो इस पे वोल्टेज है वी टू. तो यहाँ पे कितना, मतलब अपन यहाँ पे करंट की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, इस पे जो पोटेंशियल डिफरेंस है divide by R one is equals to I in. तो आई इन की वैल्यू कैसे निकल सकती है, आर वन पे पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, आर वन पे potential difference V in minus V two, क्योंकि इस बिंदु पे वी टू मिल रहे हैं या वी इन मिल रहा है, इन दोनों का अंतर आर वन पे ड्रॉप होगा। तो हम लिख सकते हैं V in minus V two upon R one, ये हो गई आई इन की वैल्यू। इसी तरह आई एफ की वैल्यू निकालें तो इस बिंदु पे हम देख रहे हैं वोल्टेज है वी टू और यहाँ जो मिल रहा है ये है आउटपुट वोल्टेज वी नॉट मिल रहा है, इस लोड के अक्रॉस वी नॉट वोल्टेज मिल रहा है, यानी इस बिंदु के वोल्टेज है वी नॉट और इस पॉइंट के वोल्टेज है वी टू. तो आर एफ पे कितना वोल्टेज हुआ, इन दोनों के डिफरेंस के बराबर। तो हम कह सकते हैं V two minus V zero divide by R F कर दें हम, तो ये किसकी वैल्यू देगा, आई एफ की वैल्यू देगा। अब अपन ने जैसे कि अभी अपन ने देखा है इस इक्वेशन में अब हम वी टू की वैल्यू पुट करेंगे कि वी टू की वैल्यू क्या होगी। तो वी टू की वैल्यू वैसे तो आप यहाँ से देख सकते हो कि V one is approximately equals to V two, तो वी वन ग्राउंड पोटेंशियल पे है तो वी टू भी ग्राउंड पोटेंशियल पे होगा, यानी वी टू की वैल्यू ज़ीरो वोल्ट होगी। और हम इसको कैसे समझ सकते हैं, गेन का फॉर्मूला होता है V naught upon V I D या हम यूँ कह सकते हैं, अभी अपन ने यही चीज़ करी थी कि V I D is equals to V naught upon A अगर गेन इन्फिनिटी है तो वी आई डी की वैल्यू किसके बराबर आ रही थी अपने? ज़ीरो के बराबर आ रही थी। अप्रॉक्सीमेटली इक्वल थी ज़ीरो के। तो अपना क्या था? अपन ने ये कंक्लूजन निकाला था कि V one is equals to approximately equals to V two और वी वन ग्राउंड पोटेंशियल पे है तो वी टू भी कितना होना चाहिए? ग्राउंड पे होना चाहिए। यानी वी टू की वैल्यू भी क्या आनी चाहिए? ज़ीरो आनी चाहिए। तो ये वी टू की जो ज़ीरो वैल्यू है, अगर अपन इस इक्वेशन में पुट कर दें तो हम आगे इसको सॉल्व करेंगे कि ये क्या आता है। अब V2 की वैल्यू अगर हम यहाँ इस इक्वेशन में ज़ीरो पुट कर दें तो हमारे पास क्या बचा? V in upon R one minus V naught upon R F ये चीज़ बच गई। अब इसको अगर अपन सॉल्व करें, यहाँ लिख देती हूँ मैं इसको सॉल्व करके कि गेन निकालें। गेन क्या होता है? Output voltage upon input voltage. तो हम सिर्फ इनकी पोजीशन क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, वी इन को नीचे ले जा रहे हैं और आर एफ को ऊपर ले जा रहे हैं, और माइनस साइन को अगर इधर ले लें तो ये हो गया minus R F upon R one, ये वैल्यू आ गई। अब अब यहाँ हम देख सकते हैं V O upon V in क्या हो गया? गेन हो गया विथ फीडबैक। तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं कि V naught upon V in की जगह लिख सकते हैं gain with feedback is equals to minus R F upon R one. यानी ये अपना फॉर्मूला ड्राइव हुआ गेन का। किसका, कौन से मोड में? INVERTING AMPLIFIER. जब OP-AMP INVERTING AMPLIFIER की तरह वर्क करता है तो इसका जो गेन है, गेन विथ फीडबैक, उसकी value I minus R F upon R one. अब यहाँ पे नेगेटिव साइन ये इंडिकेट करता है कि जो हमें आउटपुट मिल रहा है वो इनपुट से 180 डिग्री फेज शिफ्ट पे मिल रहा है। तो हमने इस रिलेशन से ये प्रूव कर दिया कि OP-AMP as an INVERTING AMPLIFIER की तरह वर्क कर रहा है। जैसे कि मैंने इसको स्टार्ट करते समय आपको बताया था कि INVERTING AMPLIFIER से क्या मतलब होता है कि जो हम इनपुट देते हैं आउटपुट उससे 180 डिग्री फेज शिफ्ट मिलता है। जैसे सपोज कर लीजिए अगर आपका पॉजिटिव हाफ साइकिल आ रहा है यहाँ पे, यानी upper terminal positive and lower negative है, तो आउटपुट में कैसा मिलेगा? ऊपर नेगेटिव मिलेगा, नीचे पॉजिटिव। और जब यहाँ नेगेटिव हाफ साइकिल आ रहा है तो वहाँ पॉजिटिव हाफ साइकिल मिलेगा। मीन्स 180 डिग्री फेज शिफ्ट पे हमें आउटपुट वोल्टेज प्राप्त होंगे। तो ये रिलेशन भी ये प्रूव करता है। और जो ये फीडबैक गेन है ये किस पे डिपेंड करता है? फीडबैक रजिस्टर पर और आर वन की वैल्यू पर ये गेन निर्भर करता है। तो आज के लेक्चर में हमने देखा कि OP-AMP as an INVERTING AMPLIFIER कैसे वर्क करता है। Thank you.